नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री Narendra Modi की रैली में जो जन सैलाब उबड़ा था उसको देख करके विरोधी पार्टी कहीं ना कहीं इससे घबरा गई है, क्योंकि आने वाले गुजरात विधानसभा चुनाव में ये पता चल चुका है जो जनता का रुझान जो सामने आ रहा है, झुकाव जो सामने आ रहा है, वो सीधे तौर पर pm narendra modi के साथ ही दिखता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से पीएम की कल रैली में भारी भीड़ देखने को मिली थी और यही बात शायद विपक्षी दलों के नेताओं को खटक गई और इसको लेकर के झूठी खबरें फैलाना शुरू कर दिया। आपको बता दें कि जाने माने एडवोकेट प्रशांत भूषण ने एक वीडियो शेयर किया अपने Twitter हैंडल से और उसमें दिखाया गया कि कैसे खाली कुर्सियां हैं और इस दौरान प्रधानमंत्री Modi का जो भाषण है वो चलाया जा रहा है। लेकिन अगर इस वीडियो में ध्यान से देखा जाए तो ये देखने को मिलता है कि जो सारी कुर्सियां हैं वो खाली है और स्टेज पर कोई भी व्यक्ति मौजूद नहीं है, बल्कि जो टीवी पर जो स्क्रीन पर भाषण चल रहा है वो दरअसल रिपीट टेलीकास्ट वीडियो चलाया जा रहा था और इसी को रिकॉर्ड करके ये दिखाने की कोशिश की जा रही है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi की रैली में कितने कम लोग शामिल हुए थे और पूरी तरीके से कुर्सियां खाली थी। प्रशांत भूषण ने इस वीडियो में कैप्शन देते हुए लिखा कि प्रधानमंत्री Narendra Modi की लोकप्रियता, जिसके बाद विपक्षी नेताओं को जहां एक बार फिर से नया मुद्दा मिल गया BJP और प्रधानमंत्री Modi की रैली को कोसने का, तो वहीं इसको लेकर के सोशल मीडिया पर भी ऐसे तमाम लोग मौजूद रहे जिन्होंने प्रशांत भूषण और ऐसे विपक्षी नेताओं की जम करके क्लास लगाई। आपको बता दें जहां सोशल मीडिया पर आम लोगों ने उस रैली की वीडियो शेयर की और ये दिखाया कि ये प्रधानमंत्री Modi की रैली के बाद का रिपीटेड टेलीकास्ट चलाया जा रहा है और मंच पर कोई भी मौजूद नहीं है, तो वहीं BJP नेता अमित मालवीय, तेजिंदर पाल सिंह बग्गा और प्रीति गांधी और इसी के साथ ही पत्रकार अमीश देवगन ने भी जम करके प्रशांत भूषण को लताड़ लगाई और ये कहा कि आपको इस वीडियो को शेयर करने से पहले ये समझ लेना चाहिए था कि वहां पर कोई नेता मौजूद नहीं था, बल्कि ये रैली खत्म होने के बाद की ही वीडियो है, जो कि इस तरीके से आप दिखा के फेक न्यूज नहीं फैला सकते, इसको कृपया रोकें। इसी के साथ ही आपको बता दें कि जहां पत्रकार से लेकर के तमाम नेताओं ने इसको लेकर के प्रशांत भूषण को लताड़ लगाई, तो आपको बता दें कि इस रैली में हमारी टीम भी मौजूद थी और उस दौरान जो जन सैलाब देखने को मिला कि कितनी भारी तादाद में वहां पर लोग मौजूद थे और तमाम जो लोग थे कहीं ना कहीं Modi Modi के नारे लगाते हुए भी दिखाई दिए थे। इससे पहले भी जब प्रधानमंत्री Modi गुजरात में अपने रैली पर गए थे, उस दौरान भी देखने को मिला था कि कितनी भारी तादाद में लोग उनकी एक झलक पाने के लिए सड़कों पर दिखे थे। इसी के साथ ही जब प्रधानमंत्री Modi अपने गृह राज्य जाते हैं या फिर अपने होम टाउन जाते हैं तो अक्सर ये भीड़ देखने को मिलती है। और इसी के साथ ही बात गुजरात की नहीं है, अभी हाल ही में पीएम कुल्लू दशहरा में शामिल होने के लिए हिमाचल प्रदेश भी गए थे, वहां पर भी भारी तादाद में भीड़ देखने को मिली थी। और यह भी देखने को मिला था कि श्री रघुनाथ की जो रथ यात्रा थी उसमें प्रोटोकॉल को तोड़ते हुए प्रधानमंत्री Modi शामिल हुए थे और भारी भीड़ में उन्होंने रथ के पास जाकर के श्री रघुनाथ का आशीर्वाद लिया। तो ये कहीं ना कहीं दिखाता है कि प्रधानमंत्री Modi को लेकर के लोगों में लोकप्रियता है और लोग कहीं ना कहीं पीएम की एक झलक पाने के लिए, उनके भाषण को सुन, सुनने के लिए आतुर रहते हैं और उनकी रैलियों में भी शामिल होते हैं। आपको बता दें, एडवोकेट प्रशांत भूषण ने पीएम के खाली चेयर की वीडियो शेयर कर लिखा, प्रधानमंत्री की गुजरात में विशाल चुनावी रैली उनकी बढ़ती लोकप्रियता का प्रतीक। आपको बता दें, जिसके बाद ये News काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। विपक्षियों को इसको लेकर के मुद्दा मिल गया और तमाम विपक्षी नेता जो कहीं ना कहीं Modi विरोधी हैं वो इनको लेकर के ट्वीट करने लगे। आपको बता दें, राष्ट्रीय दलित अधिकार मंच के नेता जिग्नेश मेवानी ने लिखा, गुजरात में प्रधानमंत्री जी की बढ़ती लोकप्रियता। जिसके बाद क्या था, लोगों ने इन दोनों को ही लताड़ लगानी शुरू कर दी और सोशल मीडिया पर जम करके प्रशांत भूषण की क्लास लगाई गई। आपको बता दें कि प्रशांत भूषण वही हैं जो कि aam aadmi party के फाउंडर मेंबर्स में से एक है। हालांकि ये अभी aam aadmi party से जुड़े नहीं हैं, लेकिन कहीं ना कहीं देखने को मिलता है कि aam aadmi party और Congress के फेवर में बोलते हुए अभी भी दिखाई देते हैं। बता दें, BJP नेता अमित मालवीय ने इसी पर तंज कसते हुए कहा, आपको the wire से जुड़ना चाहिए, उन्हें आप जैसा लोगों की जरूरत है जो बिना फैक्ट चेक के रिपोर्ट करते हैं। रैली खत्म होने के बाद ये जगह है, मंच पर कोई नहीं है। विपक्ष पीएम की रैलियों में खाली कुर्सियों पर उत्साहित हो जाता है, फिर चुनाव हारने पर ईवीएम को दोष देता है। आपको बता दें, इसी पर BJP नेता तेजिंदर पाल सिंह बग्गा ने लिखा, मैंने तुम्हें कुर्सियां लगाने भेजा था, दिमाग लगाने नहीं। जो काम तुम्हारे बस का नहीं है वो ना ही करो तो ही अच्छा है। बाकी ये वीडियो रैली खत्म होने की बात का है और मंच में कोई भी मौजूद नहीं है, तुम्हारे जैसे दिमाग में कुछ भी नहीं है। इसी के साथ ही BJP की प्रवक्ता प्रीति गांधी लिखती है, ध्यान से देखो प्रशांत भूषण, मंच खाली है, रैली खत्म हो चुकी है और Modi जी के भाषण का रिपीट टेलीकास्ट दिखाया जा रहा है, बेवकूफ बनाना बंद करो। आपको बता दें, प्रधानमंत्री Narendra Modi ने रविवार को गुजरात में रैली की थी और उन्होंने जनता को संबोधित करते हुए कहा कि जनता उन्हें पिछले दो दशकों से आशीर्वाद दे रही है और उनकी जाति को देखे बिना उन्हें वोट देती आई है। बता दें, रविवार को तीन दिवसीय गुजरात दौरे पर पहुंचे PM Modi ने महेसाणा जिले में स्थित मोढेरा को सातों दिन 24 घंटे सौर ऊर्जा आपूर्ति वाला गांव घोषित किया है। बता दें, PM Modi ने यहां आयोजित एक रैली को संबोधित करते हुए ये भी कहा कि गुजरात की जनता मेरी जाति, मेरे राजनीतिक पृष्ठभूमि को देखे बिना पिछले दो दशक से मुझे अपना आशीर्वाद देती आई है। बता दें, प्रधानमंत्री बनने से पहले Modi 2001 से 2014 तक गुजरात के मुख्यमंत्री रहे हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि आपने न मेरी जाति देखी न मेरी राजनीतिक पृष्ठभूमि, आपने मुझे पूर्ण स्नेह से आशीर्वाद दिया और आपने मेरा काम देखा है और इसे परखते रहे हैं। सिर्फ मुझे ही नहीं, आपने मेरे दोस्तों को भी आशीर्वाद दिया है। जैसे जैसे आपका आशीर्वाद बढ़ता है, मेरा उत्साह और काम करने की ताकत उतनी ज्यादा बढ़ जाती है। गौरतलब है कि भारतीय जनता पार्टी शासित गुजरात में इस साल के अंत तक विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। ये चुनाव बेहद अहम है क्योंकि BJP प्रधानमंत्री Narendra Modi के गृह राज्य में सत्ता बरकरार रखना चाहती है, जबकि वहीं Congress राज्य में पिछले 27 साल से सत्ता से बाहर रहने के चलते विधानसभा चुनाव में जीत दर्ज कराने की उम्मीद लगाए बैठे हुई है। इसी के साथ ही अगर aam aadmi party की बात की जाए तो लगातार arvind kejriwal से लेकर के manish sisodia, राघव चड्ढा समेत तमाम ऐसे नेता हैं जो कि बार-बार गुजरात में रैलियां कर रहे हैं, वहां पर लोगों को संबोधित कर रहे हैं और बार-बार ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि उनके लिए aam aadmi party ही बेहतर है। फिलहाल अपने गुजरात दौरे के दौरान प्रधानमंत्री ने 14,600 करोड़ रुपए से अधिक की लागत वाली विभिन्न परियोजनाओं का उद्घाटन करेंगे। जिस तरीके से आ, आप वीडियो में देख सकते हैं, जब हमारी टीम वहां पर गई थी तो बहुत ज्यादा तादाद में लोगों की भीड़ देखने को मिली थी और कहीं ना कहीं जो लोग थे वो भी उत्साहित है क्योंकि प्रधानमंत्री Modi वहां पर दो दशकों से भी ज्यादा सीएम रहे, इसी के साथ ही वो देश के प्रधानमंत्री बने, तो ये कहीं ना कहीं गुजरात वासियों के लिए हमेशा से ही गर्व की बात रही है। और प्रधानमंत्री Modi जब भी रैली में जाते हैं गुजरात में तो एक अलग ही उत्साह वहां के लोगों में देखने को मिलता है और पीएम भी हमेशा ही गुजरात के लोगों को आभार जताते हुए दिखाई देते हैं और यही कहते हुए दिखाई देते हैं, जिस तरीके से आपने आशीर्वाद बना के रखा हुआ है मेरे ऊपर, वैसे ही हमेशा बरकरार रखे। लेकिन विपक्षी दल के जो कुछ नेता हैं और जो इस तरीके से फेक न्यूज फैलाने का काम करते हैं, वो पीएम की रैली ओवर होने के बाद, यानी कि रैली को खत्म होने के बाद जो काली कुर्सियां हैं उसको दिखाते हुए नजर आते हैं। लेकिन उनका क्या, जो रैली में भाषण देते हैं लेकिन उनके भाषण को भी सुनने के लिए लोग नहीं आते हैं, उनकी वीडियोस क्यों ये लोग शेयर नहीं करते, ये भी लोग सवाल पूछते हुए दिखाई दे रहे हैं। फिलहाल जिस तरीके से सोशल मीडिया पर प्रशांत भूषण को लोगों ने क्लास लगाई है, इसी के साथ ही BJP के तमाम नेताओं ने उनको जवाब दिया है, तो लोगों को ये चीजें समझ में आ गई है कि किस कदर Modi विरोधी या फिर अन्य विपक्षी दल इस तरीके से फेक खबरें फैलाते हैं और हमेशा से फेक न्यूज फैलाने की कोशिश करते आए हैं। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।